स्वागत है मित्रों आप सभी का आपके अपने YouTube channel electronic study पर। Welcome आप सभी का। दोस्तों यहाँ पर आज के अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपकी जो आगामी super TET की परीक्षा है, या फिर अगर अगर आप KVS PRT की बात करते हो, CTET की परीक्षा के लिए या किसी भी कॉम्पिटिटिव पेपर्स के लिए आप इसे पढ़ सकते हो। यहाँ पर फिलहाल super TET के तहत जो मुख्यतः हम बात कर रहे हैं ये है हमारा भाग संख्या, ध्यान दीजिएगा, ये है हमारा भाग संख्या छः और इसमें आज हम आगे देखेंगे हिंदी साहित्य के काल विभाजन में आपका जो आदि काल है या वीरगाथा काल की जब आप बात करते हो, वहाँ से हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं काफ़ी कुछ जो उनकी प्रॉपर्टीज़ थी, लेखकों के बारे में, रचनाओं के बारे में। आज हम वहाँ से आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो थोड़ा सा मैं आपको याद दिला दूं, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि चार भागों में मुख्यतः बांटा गया है। ऐसे में यहाँ पर आदिकाल है आपका, जिसे आप वीरगाथा काल बोलते हो। एक बार आप समय सीमा जो इसकी लिखी हुई है अपने आप में रिकॉल कर लीजिए, इसे इसे आप देख लीजिए कि 1050 से 1375 संवत तक आदिकाल। भक्तिकाल की जब आप बात करते हो 1375 से लेकर के 1700 ईस्वी सॉरी संवत। रीतिकाल की बात है तो संवत 1700 से 1900। वहीं जब आप आधुनिक काल या गद्य काल की बात करते हो तो इसका जो संवत है वो 1900 से लेकर के अद्यतन यानी आज तक आपको देखने को मिलेगा। तो ये तो हो गया जो ओवरऑल डिवीज़न की जब आप बात करते हो विभाजन के तहत। इसमें हमने आदिकाल या वीरगाथा काल की जितने भी आपकी रचनाएं थीं उनकी अगर बात की जाए या कवियों को लेकर के उन सभी के बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके थे। आज हम बढ़ते हैं नेक्स्ट आपका भक्ति काल या जिसे आप पूर्व मध्य काल के नाम से जानते हो। मित्रों जो भक्ति काल है या जो पूर्व मध्यकाल है, इसकी जो समय सीमा है वो संवत 1375 से लेकर के 1700 तक है, यानी थर्टीन एटीन तेरह सौ अठारह से लेकर के 1643 ईस्वी तक। रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा जो डिवीज़न है वो ये बताया गया है आपको। आप देखोगे डेट जो है वो अलग अलग देखने को मिलती है, ये सर्वमान्य है, ऐसे में इसीलिए ये चीज़ यहाँ पर लिखा है मैंने आप लोगों को बताने के लिए। आगे बढ़ते हैं, जब आप बात करते हो भक्ति काल के बारे में, इसके भी कुछ आपके पार्ट थे, पार्ट्स थे, क्या कुछ इसके पार्ट हैं, अंग हैं, उनके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। तो भक्ति काल को आप निर्गुण काव्यधारा और सगुण काव्यधारा में विभाजित करते हो। क्या कुछ है निर्गुण काव्यधारा, सगुण काव्यधारा बात करेंगे। इसी निर्गुण काव्यधारा में दो और शाखाएं देखने को मिलती हैं, दो उप शाखाएं देखने को मिलती हैं, आप ये भी कह सकते हो। एक तो आपकी ज्ञानाश्रयी शाखा है, यहाँ पे दिख रही होगी, और एक आपकी ये है प्रेमाश्रयी शाखा, ये निर्गुण काव्यधारा के तहत आती है। वहीं जब आप सगुण काव्यधारा की बात करते हो तो कृष्ण भक्ति यहाँ पे और एक रामाश्रयी जो है शाखा, ये आपको उप शाखा ये देखने को मिलती है सगुण काव्यधारा के तहत।
सीधा सीधा आपसे सवाल पूछा जाता है कि ज्ञानाश्रय शाखा किस में आता है आपका, सगुण में होगा, निर्गुण में होगा, या ज्ञानाश्रय शाखा कहाँ देखने को मिलता है? भक्ति काल में, रीति काल में, आदि काल में। सीधा सीधा आपका सवाल यहाँ से भी बनता है। फिर बात यह आती है, एक और सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आपको मैं बता दूं जो इसका नेक्स्ट पार्ट होगा पार्ट सेवन, वहाँ पर हम उन क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। ओके, वो वीडियो आपका कल आएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सवाल ये आता है कि ज्ञानाश्रय शाखा के प्रमुख कवि कौन है? प्रेमाश्रय शाखा के कवि प्रमुख कवि बताइए, कृष्ण भक्ति शाखा के, या फिर रामाश्रय शाखा के प्रमुख कवि या लेखक कौन है? तो यहाँ पर कवियों के नाम आप देख पा रहे होंगे। ज्ञानाश्रय में कबीर दास जी का नाम आता है। मलिक मोहम्मद जायसी जी की जब आप बात करते हो वो प्रेमाश्रय शाखा से रिलेट करते हैं। सूरदास जी रिलेट करते हैं कृष्णा भक्ति भक्ति शाखा से। वही रामाश्रय जो है शाखा के जो अग्रणी कवि हैं वो हैं गोस्वामी तुलसीदास जी। ये तो बात हो गई आपका कुछ डिटेल को लेकर के भक्तिकाल में। बात कर लेते हैं यहाँ पर थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है संत काव्य। ध्यान दीजिएगा जो प्रतिनिधि कवि हैं वो कबीरदास जी हैं। जब आप संत काव्य की बात करते हो, अर्थ क्या है इसका? लिखा है संतों द्वारा रचा गया काव्य, परंतु हिंदी में इसका अर्थ है निर्गुण कवियों द्वारा रचा गया काव्य। अच्छा, आपसे जब भी कभी संत काव्य लिखा हुआ हो तो आप समझ जाइएगा कि निर्गुण जो कवि हैं उनको निर्गुण बिना गुण के मतलब वहाँ से ये चीज़ ली गई है या वहाँ से ये चीज़ संबंधित है, ये जुड़ी हुई है। वही जब आप प्रेमाश्रयी शाखा की बात करते हो, निर्गुण सूखी सॉरी सूफी कवियों द्वारा रचित प्रेम काव्य है प्रेमाश्रय शाखा में। और ऐसे में जो प्रमुख कवि हैं, जो मुख्य कवि देखने को मिलते हैं इसमें, वो हैं मलिक मोहम्मद जायसी जी, और इनकी रचना मैंने ब्रैकेट में लिख रखी है पद्मावत। तो इसे भी आप यहाँ पर ध्यान में रख सकते हो। बहुतायत बार पूछा गया या पूछा गया ये सवाल कि पद्मावत के रचनाकार कौन है या जायसी के द्वारा इनमें से कौन सा ग्रंथ लिखा गया है, तो ऑप्शन में पद्मावत दिया हुआ होगा। क्वेश्चंस भी मैं बताते चल रहा हूँ ऐसे में कि कौन कौन से सवाल आपके पूछे गए हैं या फिर पूछे जाने की संभावना है उनकी। राम भक्ति पर आते हैं। राम भक्ति काव्य में देखिएगा आप तुलसीदास जी का नाम आता है और यहाँ पर कुछ उनकी रचनाएं जो है वो मैंने यहाँ पर लिख दी हैं। रामचरितमानस हो गया, राम लला नह छू, रामाज्ञा प्रश्न, जानकी मंगल, पार्वती मंगल, गीतावली, कृष्ण गीतावली, विनय पत्रिका, बारहवें रामायण, कवितावली, दोहावली, वैराग्य संदीपनी, ये पुस्तकें हैं, ये कुछ रचनाएं हैं गोस्वामी तुलसीदास जी की। तो ये राम भक्ति काव्य के बारे में बात हो गई यहाँ पर कि मुख्य कवि आपके तुलसीदास हैं और उनकी रचनाएं क्या कुछ हैं। थोड़ा सा इसमें आगे बढ़ते हैं और फिर बातें हैं हम जो है कृष्ण भक्ति काव्यधारा पर। सातवां पॉइंट, यहाँ इसमें जो प्रमुख कवि हैं वो सूरदास जी हैं। सूरदास जी के बाद जो है वो नंददास जी का नाम आता है। इसमें आगे लिखा हुआ है यहाँ पे कि कृष्ण की भक्ति सखा भाव की है। सूर वात्सल्य के सम्राट कहे जाते हैं। तो आपसे ये भी सवाल पूछा जा सकता है कि वात्सल्य के सम्राट के नाम से किस कवि को जाना जाता है? सूरदास जी हैं। नंददास को ब्रज भाषा का जड़िया कहा जाता है। देखिएगा बहुत स्पष्ट जो है स्पष्टता आपको दिख रहा होगा, ठीक है, विजिबल होगा, जड़िया कहा जाता है। मीराबाई कृष्ण की दीवानी, ये मतलब कहने का ये है कि नंददास मीराबाई उनकी जब आप बात करते हो कहीं ना कहीं कृष्ण भक्ति धारा या उपशाखा के तहत या काव्य धारा के तहत ये लोग देखने को मिलते हैं या इनकी रचनाएं जो है वो वर्णित हैं। फिर बात कर लेते हैं कि भक्ति काल के कुछ प्रमुख कवि और उनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं। तो कवि और रचनाएं आप देख पा रहे होंगे, एक तरफ आपका लेफ्ट जो पूरा ये कॉलम है वो कवि का है और राइट में पूरा आपका वो रचनाओं को लेकर के बताया गया है। यहाँ पर देखिएगा कबीरदास जी की एक ही रचना है बीजक, और उसी में साखी शब्द रमानी कहते हैं। ये साखी शब्द रमानी अलग अलग थे, ऐसे में उनको क्या है एक मुख्य किताब बीजक में रख दिया गया इनके शिष्यों के द्वारा। फिर बात आती है रैदास जी की, तो इनकी बानी रचना है जो कि एक पद है। सुंदरदास जी की सुंदर विलाप है, दादू दयाल की साखी या पद, गुरु नानक जी की जो है वो गुरु ग्रंथ साहब में महला देखिए लिखा हुआ है इनकी जो रचना है। मलिक मोहम्मद जायसी जी की पद्मावत है, अखरावट है, आखिरी कलम, पद्मावत पद्मावत हो गया, अखरावट हो गया, आखिरी कलम। कुतुबन की रचना है मृगावती, मंझन की है मधुमालती, उस्मान की रचना चित्रावली है, मलूक दास की रचना ज्ञानबोध या रत्न खान, वहीं आसाइत जो कवि थे इनकी रचना है हसावली। मंझन की अगर आप बात करते हो तो मधुमालती, चलिए दोबारा रिपीट हो गया है, ठीक है। फिर ईश्वरदास की रचना है सत्यवती कथा, नंददास जी की रचना है रूप मंजरी, रास पंचाध्यायी। देखिए ध्यान दीजिएगा, आप यहाँ से खुद लिख सकते हो और पीडीएफ फाइल्स बाकी हम इसके नोट्स तैयार कर रहे हैं, आपको CTET super TET सभी के नोट्स प्रोवाइड कराए जाएंगे। कुछ बड़ा सोचा गया है उसके लिए, तो अभी हम उस पर काम कर रहे हैं, जैसा भी होगा आप लोगों को अवगत उसे ज़रूर कराया जाएगा। बाकी आप यहाँ से भी अपनी चीज़ों को लिख सकते हो, लिख करके पढ़ोगे तो सबसे बढ़िया तरीका होता है आपकी चीज़ों को याद करने का या जानने का। नंददास जी का है यहाँ पर रूप मंजरी रास पंचाध्यायी, नरोत्तम दास जी का है सुदामा चरित, हित हरिवंश की जब आप बात करते हो तो हित चौरासी इनकी रचना है। वहीं बलभद्र मिश्र जी की है हनुमान नाटक, क्या है हनुमान नाटक करके लिखा हुआ है, जैसे लिखा है एग्जैक्टली ऐसे ही है, ठीक है। यहाँ पे या हनुमान नाटक करके आप अलग अलग कर दो तो वो बात अलग है, लेकिन यह हनुमान नाटक रचना है, ओके। तो ये तो बात हो गई कुछ आपके जो प्रमुख कवि थे और उनकी क्या कुछ रचनाएं देखने को मिलती हैं। शाखाओं के बारे में मैं ऊपर अभी बात किया था। यहाँ पे कुछ और हैं आपके नाभादास की भक्तमाल है, सुंदरदास जी की जो है वो सुंदर श्रृंगार रचना है। वहीं जब आप सूरदास जी की बात करते हो तो सूर सागर, सूर सारावली और साहित्य लहरी, ये प्रमुख तीन रचनाएं सूरदास जी की देखने को मिलती हैं। मीराबाई जी की रचना में नरसी जी का मायरा, गीत गोविंद टीका पद, ये देखने को मिलते हैं। वहीं अगर हम बात करें रघुराज सिंह जी की तो राम स्वयंवर आपका लिखा हुआ है। स्वामी अग्रदास जी की जो रचना है वो है राम ध्यान मंजरी। परमानंद दास जी की रचना है ध्रुवचरित दान लीला। रसखान जी की है प्रेम वाटिका। रहीम जी की अगर बात करते हुए रहीम दास जी की दोहावली सतसई, ये इनकी रचनाओं में देखने को मिलते हैं। वही जो नंददास जी की रचना है वो है पंचाध्यायी। विशेष ध्यान रखिएगा नंददास जी का पंचाध्यायी। इसमें फिर केशवदास जी का है रामचंद्रिका, कवि प्रिया, रसिक प्रिया और फिर विज्ञान गीता। ये रचनाएं हो गई केशवदास जी की। उम्मीद करते हैं यहाँ पर काफ़ी कुछ कवि आपको इकट्ठे देखने को मिले होंगे और उनकी मुख्य रचनाएं क्या कुछ हैं वो भी आपने यहाँ से समझा होगा। फिर बात ये आती है कि क्या कुछ प्रमुख प्रवृत्तियां जो है या विशेषताएं देखने को मिलती हैं जब आप भक्ति काल के बारे में बात करते हो। तो इसमें सबसे पहली चीज़ आप देख पा रहे होंगे कि गुरु महिमा। आपने देखा होगा कि सतगुरु की महिमा अपार है ना। तो आप जब भी आप गुरु की बात करते हो, गुरु की महिमा का बखान जो है देखने को मिलता है इस भक्ति काल में। ईश्वर में सहज विश्वास, ये भी इसकी विशेषताओं में है। ज्ञान की महत्ता, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया न कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। ज्ञान की महत्ता को लेकर के भी यहाँ पर बखान किया गया है। अभी जो पंक्तियां मैंने बोली हैं आप लोग ज़रूर बताइएगा कि ये किन के द्वारा कही गई थी। जी हाँ, मैं एक बार फिर से बोले दे रहा, दे रहा हूँ, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया न कोई और ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। ये पंक्तियाँ किसकी थी, किन के द्वारा ये पंक्तियाँ लिखी गई या बताई गई, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा अपनी जागरूकता का परिचय देते हुए। यहाँ पर अहंकार का परित्याग करने की बात की गई है। इस पूरे भक्ति काल ड्यूरेशन की जब आप बात करते हो, सत्संग का महत्व देखने को मिलता है, नाम स्मरण की महत्ता इसमें देखने को मिलती है, लोक मंगल की भावना। आप रामायण को ले लो, देखिए लोक मंगल की भावना के बारे में आप देखो कि वहां पर वो बात करता हुआ आडंबरों का विरोध, ये जो आडंबरों के विरोध की बात आती है तो तुरंत ही कबीरदास जी का नाम जो है वो जहन में छाप डालता है, या जहन में तुरंत ही ये सवाल, ये चीज़ आती है कि हाँ जी कबीरदास जी थे जो कि जब आप पूजा पाठ की बात करते हो या आडंबरों की बात करते हो उनके विरोध के रूप में या उनका विरोध करते थे। उन्होंने हिंदू और मुस्लिम मुख्यतः दोनों लोगों को कहते हैं ना जैसे टारगेट पे लेना किसी को, है ना। और उसके बाद उन्होंने बोला, आप अगर हिंदुओं की बात करते हो या आप अगर मुस्लिमों की बात करते हो तो दोनों के लिए उन्होंने बोला, हिंदुओं के लिए बोला कि पाइन पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, और ताते यहाँ चाकी भली पीसी खाए संसार। अगर पाइन यानी पत्थर, अगर पत्थर पूजने से ईश्वर मिलता तो मैं पूरा पहाड़ ही पूज डालता। ताते यह चाकी भली पीसी खाए संसार, उससे बड़ी हाँ तो ये चकिया है जिससे पूरा संसार, मतलब ये पत्थर की चकिया है जिससे पूरा संसार पीस करके खाना खाता है। ये चीज़ उन्होंने हिंदुओं के जो पूजा पाठ हैं उनको लेकर के या उनके विरोध में चीज़ें बताई थी। वहीं मुस्लिमों को लेकर के उन्होंने बोला कि कांकर पाथर जोरी के मस्जिद लई चुनाए और ताचड़ मुल्ला बांग दे क्या बहरा हुआ खुदाए। मतलब कहने का ये है कि कंकड़ और पत्थर जोड़ करके आपने बड़ी भारी मस्जिद तैयार कर ली।
ता चढ़े मुल्ला बांग दे के मुल्ला जी वहाँ पर चढ़ करके चढ़ करके मिंटू से वहाँ पर मंदिर में सॉरी मस्जिद में जा करके और फिर वो अजान करते हैं या जो भी चीज़ें हैं माइक लगा करके, तो कहते हैं कि ता चढ़े मुल्ला बांग दे। वहाँ पर वो इतनी तेज़ी से बोलते हैं, क्या बहरा हुआ खुदा है, क्या ईश्वर जो है वो बहरा है जो आप इतना शोर कर रहे हो? ये चीज़ निकल करके उन्हों जो है सामने आती है। तो ये चीज़ें बताई गई कबीरदास जी के द्वारा। ध्यान दीजिएगा, कहते हैं कि कबीरदास जी मुस्लिम थे, ऐसी चीज़ें निकल करके सामने भी आती हैं। तरह तरह के लोग अपने अपने तरीके से दावा करते हैं। तो ये बातें हैं, ये पूजा पाठ या आडंबरों के विरोध में जो है वो कबीरदास जी के द्वारा बताई गई या फिर कही गई। बहुत सारी चीज़ें थीं जो कबीरदास जी के साथ में देखने को मिलती हैं, या उनकी जब आप जीवन परिचय के बारे में बात करते हो तो वहाँ से आपको ये चीज़ वर्णित देखने को मिलेगी। जाति पाति का विरोध, जाति पाति का विरोध भी यहाँ से देखने को मिलता है दोस्तों। तो ये थी आपकी जब आप भक्ति काल की कुछ प्रवृत्तियों के बारे में बात करते हो कि क्या कुछ भक्ति काल की प्रवृत्तियां हैं। ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट आपका जो वीडियो होगा वो रीति काल पर होगा या उत्तर मध्य काल पर, उसके बारे में हम जल्दी ही बात कर लेंगे। इस वीडियो को शेयर आप ज़रूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों सहपाठियों के साथ में। हाजिर होते हैं एक और वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। Thanks for watching.